शुबमान गेल कल पाकिस्तानियों का भूत चड़ा हुआ ना काइदेस उतारे गए और मैं आपको बताता हूँ शर्त लगाँ दस जार पे की शर्त लगाँ आपके अंदर दस जार इंडिया के शुबमान गेल 50 प्लस मिनिमम अगर नहीं आप देख सकते हो कि इनके अंदर शर क्या होगा यह पाकिस्तान से मैं अकड़ाइब हिंदुस्तान से दो आएं लेकिन यह दोनों पर एक हिंदुस्तानी भारी पड़ेगा तो कोई और नेपाल पहलों को नेपाल के खिलाफ आपके टॉप के चार बल्ले बाद जख मरा रहे थे आई-टलडपड़ा मुझे पतन बोलने वाले आप कुछ नहीं होते हैं बहुत बुरा आ रहे थे हमसे अठारा पर तालिस डिफेंड नी कर पाए तो उस दिन डूम मरना चाहिए था आप सभी को खास कर जो आप लोग बाते करते हो ना यहीं नहीं अभी और सुनिए बोलाव की कहरे थे पहले यह तो पता है आ पहले जैसे तारा सिंग सकीना को लाए थे अपने बेटे को लाए थे और हम इन दोनों पर फोड़ी वीजय पाएंगे जी-जी-जी-जी-जी-जी-ब भारत ले जाना ऐसी कोई गल्ती नहीं करनी है इनको यहां से वापिस पाकिस्तान ही बेजना है क्यों भारत लेकर आना यह कैसे क्या कह रहे हैं क्योंकि निपाल ने इनके खिलाफ 230 बना लिए और यह उस दिन हमें बातें कर रहे थे कि 266 रस जो है यह बारश ने पाकिस्तान को बचा लिया और मेरे साथ भाई लड़ पड़ा मुझे पतनी कहां कहां के ताने दिया ऐसे ताने तो सास नहीं ने बाजू ने अपना भी अपना रूप नहीं दिखाया अब इसका चोटा सा एक जवाब देता हूं 230 उन्हें ने बना लिए आपके कितने आउट होगे थे नेपाल के खिलाफ पाकिस्तान में चार सो के आसपास हमारा कितने हुआ थे आपके नेपाल के खिलाफ तो कोई भ मुहमत शामीको मुहमत सिराज मुहमत शारदूल ठाकूर कुलदीब यादफ जड़ेज अर्दिक पांडिया इनको कहां से खेलोगे ये तो चोटे रोईत पुदेल को नेपाल एक बेबी टीम थी आपके बैटर्स के अगेंस्ट नेपाल एक बढ़ी बेबी टीम है जिसने पाकिस्तान को पाकिस्तान में जाके उड़ा दिया वह तो दिन आपके चाचु जो थे वह चाची चूची आ गई तो उसके बाद उन्होंने आप मतलब आपको बचा लिया और बाबर जो हमेशा कहा जाता कि बाबर मतलब इस नोन फॉर प्लेंग बिक इनिंग्स वर्से स्म अनी चाहिए कि हमने निपाल से चे विक्टेंग वहीं और आपने निपाल को एक विकट भी नी दिया अच्छा मेरी पिछले वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल के अंदर आप सारे मेरे हिंदुस्तानी दोस्त भाई ऐसे जोड़ के बैठे वे थे कि इतनी बड़ी बोलंग लाइ इसा आप लोग बोलते हो कि आपकी जो गेंदवाजी है सबसे बड़ी गेंदवाजी है रुख तो जाब बोलने तो दो ना बोलने से नहीं होता है ही रषा दुनिया के नंबर बाद बाते खरते हैं हर इस रौफ को क्या हुआ वाल आई चक्का अगली बॉल आई चक्का पा पुरे पाकिस्तान में जितना क्रिकेट खेला है उसने सरफ यही शौट देखें हैं यह कहां से आ गया अब यह ऐसे भी शौट होते हैं उसके इसे सुलो मोशन मोशन उसके होजार उन्नीस में सो मारा था ना रोइतने बाबर ने मारा कभी सो पाक इंडिया के खिलाफ बाबर आप लोग खेलते नहीं हो हमारे साथ पांच मैचिस पांच खेल चुका ना बाबर पांच में पुचास कमारे थे जब एक सो बाबन पे बूल जाते हैं एक सो बाबन वाला भूल जाते हैं एक सो बाबन का इतियास है वह रेस कर देते हैं यार आप 172 बोलने वाले आप कुछ नहीं होते आप बुरा आ रहे थे हमसे 18 पर 48 डिफेंड नी कर पाए तो उस दिन डूम मरना चाहे था आप सभी को तो खास कर जो आप लोग बाते करते क्यों नहीं किया वर्ल्ड कुछ चोटी टीमों को भी तो आके बेजना कुछ चीज करने के लाइक में एक बंदा भी आउट कर सकते भाई मेरी बास हमारी मर्जी कि हमने नहीं करा इंग्लेंड को पते क्यों करवाया ताकि आपको बुरी तरह से मार सके पतरकारी का मतलब यह आपकी टीम ने कल भी नेट्स की आज भी नेट्स की तो नेट्स में बहुत अच्छा खेले हैं हमारे लहूर में एक स्कूल टीचर थे वो जब नेट के अंदर हम चका मारते था वो कैते हैं यार कोई मैच वाससे भी शाट बचा लगो तो इन्होंने सारी यहीं खेल रहे है आइसा भूत उतारे गां शुमन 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 कल पाकिस्तानियों का भूत चड़ा हुआ न का यदिस उतारेगा और मैं बताता हो शरत लगा द 20,000 की शरत लगा बाके अंदर दमे 10,000 इंडिया के शुपन खेल फिफ्टी प्लस मिनिमम चिए ना किया तो यह मैं जो आपको स्रिलंगा दा सब्सक्राइब करें इंडिया के 10,000 पे यहां के शिलंका के 37,000 पे अगर आपके अंदर इसना दम है और बोलने के आपके अंदर है तो बताएं शिलंका के 40,000 पे आप देख सकते हो कि इनके अंदर शर्त लगाने की इमत नहीं है मैंने बोला शुबन कि 50 प्लस मारेगा कल के मैच में दस यार की इंडिया रुपीज की शर्त लगा यह रोने लग देए भीग मांगरें आपस में कि तू पांच यार दे तू पांच यार दे अरे इनको शरम आनी चाहिए इनको इतना मतलब बड़ी बातें कर रहे थे आँए कि यह रँड़ी बना पाएगा लगा लो शर्त लगा हो शर्त लगा जाहिन मैं हूँ अमन और आप लोग देख रहे हैं इंदुस्तान न्यूज स्पेसल दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते होंगे कल यानी 10 सितंबर को भारत और पाकिस्तान के बीच एसिया कपका एक और महा मुकाबला खेला जाएगा जिसको देखते हुए दोनों देशों के बीच में बिल्गुल गहमा गहमी मची हुई है इसी बीच एक बीडियो आई है जिसमें बैभा भॉला जो स्पोर्ट्स न्यूज 24 के जर्नालिस्ट है उन्होंने कुछ पाकिस्तानी मेडिया वालों को बहुत ही अच्छी तरीके से जवाब दिया है क्योंकि ये पाकिस्तानी मेडिया वाले कह रहे थे कि हमारी टीम इसमें बहुत ही मजबूर टीम है और कल भारत को हरा देगी जिसके बाद बैबो भोला ने अकेले ही उनको जवाब देते हुए बताया कि 2021 के वार्ड कॉप में क्या हुआ था बिराट कॉली ने हैरिस रोप का क्या किया था आप लोग भोल गए जिसके बाद पाकिस्तानी मेडिया का कहना था कि आपकी तीम जिस तरीके से प्रेक्टिस कर रहे है इसी से लग रहा कि आपकी तीम बिल्कुल डरी हुई है उसके बाद बैभो सर ने बताया कि आज ना हमारे बिराट कॉली प्रेक्टिस किये ना रोही सर्मा किये ना हर्दिक पांडया किये ना सरे सयर किये और तुम कैसे कह सकते हो कि आपकी टीम डरी हुई इसलिए इतना प्रेक्टिस कर रही है जिसके बाद पाकिस्तानी मेडिया पीछे अट गई जो पाकिस्तानी मेडिया कह रही थी कि हमारी टीम कल जीतेगी और सुमन गिल के बास से ही पीछे अट गई क्यूंकि पाकिस्तानी मेडिया उपर से तो बहुत ज्यादा बोल रही लेकिन वो खुद ही confidence में नहीं है कि उसकी team जीतेगी किसी भी पाकिस्तानी से पूछो तो यही कह रहा है कि हमारी team कमजोड है या वो यह कह रहा है कि 50-50 का मामला है लेकिन कोई यह नहीं कह रहा है कि हमारी team जीतेगी लेकिन बैभो भॉला ने उनको challenge किया है कि ज्यादा तर उम्मीद हमारी team को जीतने की है और जीतेगी भी और बैबो भोला ने उसी के साथ साथ उन जन्नलिस्ट को पुराने दिन भी याद दिलाएं कि किस तरीके से भारत उनको हराते हुए आया है और जो उनके कप्तान है बाबा राजम जिनकी बहुत तारीफ हो रही हो सिर्फ छोटे टीमों के सामने ही खेलना जानते हैं